शुबो दै बच्छो मैं आपकी रेनु का टीचर आज मैं आपको हिंदी पढ़ाने आई हूँ आज हम देखेंगे रू की मात्रा कैसे रू की मात्रा लिखना है और उसका उच्छार कैसे करना है इसके बारे में आज जानेंगे पहला है व रू की मात्रा रुक्ष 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 यानि पेड़ पेड़ से हमें अनेक फाइदे मिलते हैं अलाब होता है पेड़ से हमें ताजी हवा मिलती है फल मिलता है और पेड़ से हमें आक्षिजन भी मिलता है दूसरा गह रू की मात्रा ह ग्र ग्र यानि जो हम रहते हैं मकान में उसको ग्र कहते हैं न रू की मात्रा प रुप रुप यानि राज़ा किसी पहले के जमान में राज़ा महाराज़ा हुआ करते थे उसे उने क्या कहते हैं रुप आगे देखेंगे हम जो जो आरेकी शब्द है उसका चित्र नहीं है लेकिन उसके बारे में जानेंगे और उसका क्या आर्थ है या हम समझेंगे पहला है ग रूकी मात्रा ह गुरुह यानि मकान म रूकी मात्रा ग मुरुग यानि जानवर जो मुरुग होता है जंगल में रहता है उसे मुरुग कहते हैं तरूकी मात्रा न तरुन तरुन यानि घास जो प्रानी घास खाते है घास हरा रंग का होता है मं यानि अजी जान गण मरुग यानि मरा हुआ जिसमें जान नहीं है न नत है जैसे की मुर्गी आदमी बुड़े होने के बाद मर जाते हैं उसे कहते हैं मुरुत मर गया गुजर गया ऐसे गह रू की मातरा था गुरुत गुरुत यानि जो मक्षन जो हम दूद से दही से निकालते हैं मक्षन जिसे हम बहुत प्यार से खाते हैं उसे केते दुरुद्थ, क, रू की मत्रा, प, आ की मत्रा, कुरुपा, भगवान के कुरुपा से हम क्या करें आज? अच्छे थरसे पढ़ रहे हैं लिख रहे हैं आगे बढ़ रहे हैं बगवान की एक रुपा भी बहुत जरूरी होता है व रूकी मात्रा थ आकी मात्रा रुत रुत जिसका उमर हो गया है जैसे कि दादी नानी दादा जी नाना जी जिनका उमर हुआ है उनको कहते हैं रुत रुत्था आगे देखें व रुकी मात्रा रुक्ष रुक्ष यानी पेड म रुकी मात्रा द आकी मात्रा मुरुदा मुरुदा यानी मिठी मिठी में पेड पोदे उगते हैं मिठी में हम धाने उगाते हैं खेतों में मिठी की बहुत जरूरी होती हैं मिठी में आरेक रंकी होती हैं काली मिटी लाल मिटी ऐसे म आकी मात्रा तरू की मात्रा मात्रू मात्रू यानि मा अपनी मा मा तो आप जानते हैं हर गर में मा है क रू की मात्रा क्रूशक यानि जो खेतों में हल चला के मैनत से धूप बारिश और थंडी के मोसम में भी लगातार काम करने वाला क्रूशक यानि किसान जो काम करता है वो फून है किसान है किसान वहाँ न गर्मी देखता है न दूप देखता है न बारिश देखता है लगातार काम करते रहता है और हमें अन खाने के लिए मिलता है खाना, रूप व, रू की मात्रा श, भ, रुक्ष, रुषब भी किसान के साथ जो बैल होते हैं उससे रुषब खेते हैं किसान के साथ क्या करता है? रुषब भी लगातार काम करते रहता है करुकी मात्रा पर आकी मात्रा न कुरुपान कुरुपान यानि हम किसी से भी कुछ चीजे माग दे हैं और वहाँ देने से मना करते हैं आजकल महराजा कुरुपान बहुत इस्तिमाल करते हैं कुरुपान यानि तलवार कर रूकी मात्रा प यह आकी मात्रा कुरुपया कुरुपया जिसे भी हम कोई चीज मांगते हैं तो हम क्या करते हैं एक रुपया करके थोड़ा दे दीजी कुरुपया है आपका जो हमें मदद करते हैं उनका हमेशा कुरुपया रखनी चाहिए व रूकी मात्रा रुदय हमेशा साप्रकनी चाहिए प रूकी मात्रा थ का प्रुथक यानि अलग अलग काम करना अलग अलग तरीके से बताना उसे के ते प्रुथक का रूकी मात्रा प्रुपन यानि लालची कभी भी हम लालच नहीं करनी चाहिए लालच बहुत गंदी आदत होती है अ म रूकी मात्रा थ अम्रुथ अम्रुथ देखें अब जो भी भगवान अमर होने के लिए एक की मतरा न आकी मतरा गुरुना नफरत करना जैसे कि एक दूसरे से नफरत करने लगते हैं दुश्मन, दुश्मनी बढ़ाते हैं उसे कभी भी हम दुरुना नहीं करना चाहिए यह बहुत गंदी आदत होती है क, रू की मातरा श, यी की मातरा श, कृुशी देखो, किसान का काम क्या है, कृुशी करना उसका वेवसा ये किसान का च अम की मात्रा द आ की मात्रा म म की मात्रा् त चन्दा मुर्थ यानि चांद का उजला राट को जब भी हो रहता है चांद आने से चार और उजाला होती है। उससे कहते हैं चंद मरू की मात्रा दू की मात्रा लुडूलुहूल्यानी बहुत ही क्या है कोमल जैसा हर एक एक बच्चे का मन कैसे होता है कोमल होता है उसके जो भी कटिनाई वो सहन नहीं कर सकता और एक-एक बच्चा इतने हैं वो हमेशा कटनाई को डट कर सामना करते हैं ऐसे दो प्रकार के होते हैं सहरू की मातरा दय सहरुद्धय यानि रुद्धय अपना रुद्धय हमेशा साप रखनी चाहिए रुद्धय से सोच उचार करकर आगे पढ़ना चाहिए त रुद्धय की मातरा न म या तरुनामई इसका मतलब है घास एक प्रकार की घास होती है का रुद्धय की मातरा त न्या रुतद्द्धय जब हमें कोई मदद करता है और जब भी हम मुसीमत में होते है अनेक लोगों की सहायताम लेते है उनका गुरुतद्धय करना चाहिए वो बहुत अच्छी आदत होती है बच्चों में हमेशा कुरुतद्धय का भाव रखकर आगे बढ़ना है यहाँ पहले सीखना चाहिए बच्चे आपको समझ में आ गई है यह शब्दारत क्या है आगे चलेंगे यहाँ एक चोटी सी कानी है इसके बारे में आज हम देखेंगे गुरुह चल यानि घर चलो चलकर गुरुत तला घर चलकर क्या करना है गास लाना है किसी अमरुत पी अम्रुद क्या करो पीओ अम्रुद यानि रस का पानी होता है फल का पानी फल का रस उसे कहते हैं अम्रुद म्रुग त्रुन चर रहा है देखो म्रुग क्या खा रहा है घास खा रहा है इश की कुरुपा है या इश्वर की कुरुपा है हम चैसे सेहेत अच्ची है दुरूऩ बन यानि कमजोर मत बन तुम्म हमेश दुरूड बनो ताकतवार बनो मस्बूत बनो कुरुपन मत बना लालच मत करो कुरुपन मत बना येनि लालच मत बन कुरुष रुख्य पर मत चड़ रुक्ष पर मत चड़ो पेट पर मत चड़ो maior यानी क्या हो जाएगा नहीं तो गीर जाओगे मृदू वच्चन बोल मृदू वच्चन बोलना चाहिए हमेशा कभी भी मृदू से सभसे बाद करनी चाहिए मृदै साफ रख मृदै हमेशा साफ रखनी चाहिए लालच का दिखाना ख्रोध में आना ऐसे नहीं करना चाहिए बसंत रुतु आ गई है बसंत यानि फूलो का रुतु आ गई है तब यह उसमें क्या हो जाता है सब अच्छे तर से फसलो क्या राते है कुरुशक कुरुशी करता है कुरुशक यानि क्या कर रहा है कुरुशी काम कर रहा है रुशी तब कर रहा है रुशी क्या कर रहा है तब कर रहा है ज्यानी होते है इसलिए तब करते रहते है या आद्याय आपको समझ में आ गई होगी आप इसे दो बार अच्छे से पढ़िया आगे हम देखेंगे आज एक से बीच तक गिनती कैसे गिनती को गिनना है और उसको उच्छार करना है देखें हिंदी में एक से बीच तक गिनती अब मैं कह रही हूँ इसी प्रकार आप भी कहर कर लिखिए एक, दो, तीन, चार, पान, छो, साथ, आठ, नव, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, सोला, सत्रा, आठारा, उननिस, बीस देखें इसी तरह हम क्या करना चेंगे गिनती को पढ़ना है और उसको दोराना है बच्चो अभी से अच्छे से पढ़कर याद कीजिए और मैं आपको अगले हक्ते एक नया आदय के साथ मिलूंगी धन्यवाद